Hello to all मेरे प्यारे बच्चों, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि हम लोग यहाँ पर Animal Physiology के अंतर्गत एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं जिसका नाम है Digestive System। इस Digestive System में हम लोग डाइजेस्टिव ग्लैंड के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, जिसका पहला लेक्चर हमने अपलोड कर दिया, that mean seventh lecture, right. छह लेक्चर तक हम लोगों ने एलिमेंट्री कैनाल पढ़ा है और सात से आप आगे जो लेक्चर आएंगे आठ नौ, राइट, ये डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के ऊपर हमारे रहेंगे, बराबर। तो आज हमारा लेक्चर एट है। लेक्चर सेवन में हमने सलिवरी ग्लैंड्स के बारे में आपको समझा दिया था। आज के इस लेक्चर में हम लोग लीवर के बारे में पढ़ेंगे, जिसका नाम होता है, हिंदी में इसको कहते हैं यकृत, इसको जिगर भी कहते हैं, ठीक है। वो कहते हैं ना, बीड़ी जरैले जिगर से पिया, जिगर में बड़ी आग है। तो आग नहीं, एक्चुअल में यहाँ पर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं। वो एंजाइम्स क्या करते हैं, भोजन का डाइजेशन कराने में सहायता करते हैं, ठीक है। तो वो आग पता नहीं कहाँ से किसके लगी रहती है, समझ में नहीं आता, लेकिन अभी क्या है कि एंजाइम समझ लो तो वही एंजाइम आग लगा देते हैं। चलिए समझते हैं भाई। तो हेडिंग डाल दीजिए लिवर। अब देखिए इस लीवर के अंतर्गत कुछ खास बातें आपको पढ़ना रहती हैं। जैसे कुछ खास बातें हैं वो आपको याद ही रखना है। जैसे पहला पॉइंट यहाँ पर है, इस ग्लैंड का ओरिजिन एंडोडर्म लेयर से हुआ है। इस ग्लैंड का ओरिजिन किससे हुआ बेटा? एंडोडर्म लेयर से हुआ है। दूसरा, इसका वेट लगभग डेढ़ किलो का होता है, यानी कि 1.5 केजी, डेढ़ किलो तक एक हेल्दी पर्सन में, एक नॉर्मल पर्सन में जो लीवर का वेट होगा 1.5 केजी तक होता है। थर्ड पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, यह डायाफ्राम के नीचे एब्डोमिनल कैविटी में पाया जाता है। अरे सर क्या आप पढ़ा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। अरे यार आपको पता होगा ना कि एक ह्यूमन होता है, इस ह्यूमन में बॉडी होती है, इसके हाथ होते हैं, पैर होते हैं और इसमें डिवीजन होता है। ये नेक वाला होता है, यहाँ पर रिब्स पाए जाते हैं तो उसको थोरेसिक रीजन कहते हैं। यहाँ पर अम्बिलिकस पाया जाता है, यहाँ से यहाँ तक का जो रीजन होता है उसको एब्डोमिनल कहते हैं। रिब्स, एब्डोमिनल और थोरेसिक, थोरेसिक और एब्डोमिनल रीजन को एक यहाँ पर पट्टी या एक सेप्टम डिवाइड करता है। This septum are also called as diaphragm. Diaphragm क्या करता है, थोरेसिक रीजन और एब्डोमिनल रीजन को डिवाइड करता है, अलग अलग करता है। तो डायाफ्राम के नीचे क्या पाया जा रहा है, एब्डोमिनल कैविटी में लीवर पाया जा रहा है। तो यह डायाफ्राम के नीचे एब्डोमिनल कैविटी में राइट साइड की ओर, इस साइड में, इधर नहीं, इधर स्टमक होता है, इस साइड में राइट साइड की ओर अरेंज रहता है। अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, यह बॉडी की लार्जेस्ट ग्लैंड होती है। समझिए, हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि की अगर बात करी जाए तो वो कौन है, तो वो आपकी मानी जाएगी लीवर। लेकिन वहीं सलाइवरी ग्लैंड्स में सबसे बड़ी ग्लैंड की बात करी जाए तो वो होगी आपकी पैरोटिड ग्लैंड, राइट।
अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है लीवर की स्टडी को, यानी कि लीवर के अध्ययन को, जब आप अगर लीवर के अध्ययन करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, तो लीवर की स्टडी को हिपैटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? हिपैटोलॉजी कहते हैं। लीवर को बॉडी की केमिकल फैक्ट्री भी कहा जाता है, यानी कि जो हमारा लीवर होता है इसको बॉडी का, शरीर का केमिकल फैक्ट्री भी माना जाता है। केमिकल फैक्ट्री बोले तो, केमिकल फैक्ट्री बोले तो कि इसके अंदर इतना ज्यादा केमिकल फॉर्म होता है, इतना ज्यादा एंजाइम्स बनता है, बहुत सारे एंजाइम्स यहाँ पर बनते हैं। अभी मैं आगे बताऊंगा आपको, मैं कोड भी आपको दूंगा जिससे आप याद कर पाएंगे इजीली तरीके से, राइट। तो <clears throat> वो केमिकल्स भी यहाँ पर बनते हैं और उन केमिकल्स या केमिकल फैक्ट्री इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स बनते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट हेडिंग हमारी पड़ेगी स्ट्रक्चर ऑफ लीवर। अब भाई लीवर की कुछ खास बातें वो हमने समझ ली, अब इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है वो देख लेते हैं। तो आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है इसका लीवर का, आपको बुक के अंदर बहुत अच्छा दिखाई पड़ेगा। इसमें एक राइट लोब होता है और एक लेफ्ट लोब होता है, एक राइट लोब होता है, एक लेफ्ट लोब होता है, राइट। मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में। ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है, ये लोब्स हैं और ये बहुत सारी सेल से मिलकर के बना होता है जो हेक्सागोनल इन शेप होती है। आगे मैं पढ़ाऊंगा इसको, मैं अभी यहाँ पर आपको एज ए जनरल नॉलेज बता रहा हूँ कि आपको ये पता होना चाहिए। हेक्सागोनल इन शेप फॉर्म में होती है। तो देखिए स्ट्रक्चर ऑफ लीवर की बात करें तो लीवर बाइलोब्ड होता है जिसमें एक राइट लोब और एक लेफ्ट लोब पाया जाता है। राइट लोब की अगर हम बात करें तो ये बड़ा होता है और ये फाइव सिक्स होता है, यानी कि सिक्स फाइव, यानी छः में से पाँच, पाँच तिहाई भाग होता है। और ये वाला लेफ्ट लोब की बात करें तो छोटा होता है, ये वन सिक्स होता है, ये फाइव सिक्स होता है, ये वन सिक्स होता है, छः में से एक और छः में से पाँच। तो अधिकतर जो होता है वो राइट लोब बड़ा होता है। दोनों लोब के बीच में फेल्सीफॉर्म लिगामेंट पाया जाता है, यानी कि इन दोनों लोब्स को जो डिवाइड करता है यहां पर एक लिगामेंट्स पाए जा रहे हैं, and this ligaments are also called as falciform ligaments. Next point देखिए, लीवर के प्रत्येक लोब में बहुत सारे हिपेटिक लोब्यूल्स पाए जाते हैं। हिपेटिक लोब्यूल्स बोले तो it is a structural and functional unit of liver. Liver का जो स्ट्रक्चरल यानी कि जो इसका निर्माण कराया हुआ है, राइट, वो और फंक्शनल जो लीवर के अंदर फंक्शन हो रहा है वो, उसका structural and functional of cell कहा जाता है या लीवर कहा जाता है। ये एक प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, हेपेटिक लोब्यूल्स एक टाइप की कोशिकाएं होती हैं जो कि क्या करती हैं, लीवर का फॉर्मेशन कराती हैं, उसका स्ट्रक्चर बनाती हैं और उसके अंदर फंक्शन को क्रिएट कराती हैं। सो इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, structural and functional of liver are called hepatic lobule, right. जैसे कि हमारे बॉडी का अगर आप देखें कि सेल जो होता है वो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल होता है and genetical unit of life कहलाता है, उसी तरीके से लीवर का भी क्या होता है बच्चा, यहाँ पर ये पोर्शन पाया जाता है। इतना समझ में आया?
आगे देखिए लिखा हुआ है हेपेटिक लोब्यूल लीवर की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है। जैसा कि मैंने बताया कि हेपेटिक लोब्यूल क्या होता है, वो लीवर की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट मानी जाती है। अभी हेपेटिक लोब्यूल का स्ट्रक्चर भी हम लोग देख लेते हैं पहले, उसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है, प्रत्येक हेपेटिक लोब्यूल में कवर्ड किए हुए ग्लिसन्स कैप्सूल पाया जाता है। प्रत्येक हेपेटिक लोब्यूल में कवर्ड किए हुए, यानी इसके चारों तरफ क्या पाया जा रहा है, ग्लिसन्स कैप्सूल पाया जा रहा है। लाइक दिस, आप देखेंगे यहां पर ये जो स्ट्रक्चर यहां पर पाया जा रहा है, ये वाला, this are called as Glisson's capsule. और ये ग्लिसन्स कैप्सूल हेपेटिक लोब्यूल के क्या है, एक सेल है। ये हेक्सागोनल इन शेप होती है, राइट। इसके चारों तरफ क्या पाया जा रहा है, ग्लिसन्स कैप्सूल पाया जा रहा है। This is called Glisson's capsule. ये क्या कहलाता है बच्चा, ग्लिसन्स कैप्सूल कहलाता है, राइट। तो ये हेक्सागोनल शेप होता है, इस बात को याद रखिएगा। ग्लिसन्स कैप्सूल पाया जाता है। आगे देखिए लिखा हो, प्रत्येक हेपेटिक लोब्यूल में बहुत सारे हेपेटिक सेल्स या hepatic cord, hepatic cells cord के रूप में, एक गुच्छे के रूप में पाई जाती हैं, जो दो दो संरचनाओं में या दो दो पंक्तियों में, रो में अरेंज रहती हैं। तो प्रत्येक हेपेटिक लोब्यूल में बहुत सारी हेपेटिक सेल्स पाई जा रही हैं, जो दो पंक्तियों में क्या होती है, अरेंज रहती हैं। तो यहां पर आप देखेंगे ये जो अरेंजमेंट है ये वाला, यहाँ पर देखो एक line, one pair, two pair, three pair, four pair, five pair and six pair, ठीक है। एक जोड़े के रूप में कुछ सेल्स पाई जाती हैं, इन सेल्स को हम लोग हिपेटोसाइट सेल्स कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, हेपेटिक सेल्स या हिपेटोसाइट सेल, हेपेटिक सेल को या हिपेटोसाइट सेल कहते हैं। और ये हेपेटिक सेल्स या हिपेटोसाइट सेल्स क्या बनाती हैं, दो लेयर का फॉर्मेशन करती हैं और इनको हम लोग हेपेटिक कॉर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा, हेपेटिक कॉर्ड कहते हैं। तो एक दो लेयर का फॉर्मेशन करती है और इन दो लेयर के फॉर्मेशन से यहां पर क्या बन जाता है, हेपेटिक कॉर्ड बन जाता है, राइट। आगे देखिए लिखा हुआ है, या हेपेटिक सेल्स या hepatocytes bile juice, that means पित्त रस का सेक्रेशन करती हैं। बाइल जूस, गॉल ब्लैडर पित्त से पित्त रस नहीं निकलता है, वो निकलता है किससे, हेपेटिक लोब्यूल से, हेपेटिक सेल से, हेपेटिक सेल से निकलता है, समझ रहे हैं। और ये गॉल ब्लैडर में जाकर के मिक्स होता है, गॉल ब्लैडर का जो मिक्सचर है उसे मिक्स होता है, इसीलिए इसको हम लोग बाइल जूस कहते हैं, पित्त रस कहा जाता है, ठीक है। सेक्रेशन करती है, इस बाइल जूस को लीवर से निकलने वाली हेपेटिक डक्ट लेकर आती है। यानी कि ये जो बाइल जूस बनना है हमारे लीवर के अंदर, इस बाइल जूस को, इस बाइल जूस को कलेक्ट करने के लिए यहाँ पर हेपेटिक डक्ट पाई जाती है और ये हेपेटिक डक्ट लेकर के क्या होती है, बाइल जूस को बाहर की ओर निकलती है। तो यहाँ पर देखिए कुछ कॉर्नर पर आप देखेंगे, यहाँ पर अगर आप सेंट्रल फॉर्म में देखें तो सेंटर में सेंट्रल वेन पाई जाती है, यहाँ पर कुछ चेम्बर बन जाते हैं। इन चेम्बर्स को हम लोग हेपेटिक साइनसेस कहते हैं क्योंकि इसके अंदर सारा का सारा फ्लूइड भरा रहता है। इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ स्पेशल टाइप ऑफ सेल पाई जाती हैं जिसको हम लोग कुफर सेल्स के नाम से जानते हैं। ये फेगोसाइटोसिस का काम करती हैं, दैट मीन्स कोई भी बैक्टीरिया वगैरह है तो उसको ये खा जाती हैं, राइट। यहाँ पर कॉर्नर पर आप देख रहे हैं कुछ लॉब्यूल्स पाए जा रहे हैं या कुछ यहाँ पर छिद्रनुमा संरचनाएं पाई जाती है। इनके अंदर, इनके अंदर स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स पाई जाती हैं जिनको हम लोग पोर्टल ट्रायाड कहते हैं। ये पोर्टल ट्रायाड क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें पोर्टल वेन, हिपैटिक आर्टरी और bile duct, portal vein, hepatic artery और बाइल डक्ट या हेपेटिक डक्ट क्या होती है, अरेंज होती है, जाती है अंदर की तरफ, और यहां से हेपेटिक लॉब्यूल से हर एक सेल से क्या करती है, उस जूस को पकड़ के खींच के लाती है, ठीक है। तो ये एक स्ट्रक्चर बना हुआ है हेपेटिक लॉब्यूल का, इसका बना हुआ है हेपेटिक लॉब्यूल का, इस बात को याद रखिएगा बच्चा, ठीक है। <clears throat> चलिए भाई आगे देख लीजिए, हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी देख लेते थोड़ा सा, ठीक है। हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो यहां पर देखिए ये लीवर का स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है मैंने, राइट, स्वनिर्मित बनाया गया है, तो आपको आई होप अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखो ये एक लीवर है, लीवर सेल है। इस लीवर सेल्स में दो लोब पाए जाते हैं। यहाँ पर ये एक फिलामेंट्स पाए जा रहे हैं जो कि दो लोब्स में डिवाइड करें, एक लेफ्ट और एक राइट लोब। राइट लोब फाइव सिक्स भाग होता है, लेफ्ट लोब वन सिक्स भाग होता है, ठीक है। राइट और लेफ्ट लोब से एक डक्ट अराइज होती है जिसको लेफ्ट हेपेटिक डक्ट और राइट हेपेटिक डक्ट कहते हैं। ये लेफ्ट हेपेटिक डक्ट और राइट हेपेटिक डक्ट एक जगह पर मिलती है, जिस डक्ट को हम लोग कॉमन हेपेटिक डक्ट कहते हैं। इस डक्ट को हम लोग क्या कहते हैं? कॉमन हेपेटिक डक्ट कहते हैं। ये कॉमन हेपेटिक डक्ट बेटा नीचे की तरफ आ रही होती है लीवर से। यहीं पास में हमारे बैठे होते हैं गॉल ब्लैडर साहब। ये गॉल ब्लैडर साहब इस हेपेटिक, इस हेपेटिक या कॉमन हेपेटिक डक्ट को आवाज लगाते हैं कि अरे भाई सुन लो हमारी भी, हम यहाँ पर पाए जा रहे हैं, हमको भी लिए चलो। तो ये जो गॉल ब्लैडर होता है, ये गॉल ब्लैडर अपनी एक डक्ट, इसके पास एक खुद की डक्ट पाई जाती है जिसको हम लोग सिस्टिक डक्ट कहते हैं। ये सिस्टिक डक्ट के द्वारा कॉमन हेपेटिक डक्ट के साथ अटैच हो जाता है। आपको पता है लीवर से आ रहा है क्या, बाइल जूस, और गॉल ब्लैडर से जाएगा क्या, अच्छा, यहाँ पर गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर में बाइल जूस स्टोर होता है, तो यहाँ पर क्या होता है, बाइल जूस स्टोर होता है, इसीलिए इसको पित्ताशय रस कहते हैं। जितना देखो भाई यहाँ तो बन ही रहा है, ये आकर के यहाँ पर एक्यूमुलेट हो जाता है, जब रिक्वायरमेंट होता है वो नीचे आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक स्फिंक्टर पाया जाता है, and this sphincter also called as sphincter of Boyden. तो स्फिंक्टर ऑफ बॉयडन क्या करता है, ये <coughs> सिस्टिक डक्ट और कॉमन हेपेटिक डक्ट को कंट्रोल करता है। अब आप देखेंगे कि यहां पर, यहां पर जो गॉल ब्लैडर है अपनी सिस्टिक डक्ट के द्वारा यहां पर जाकर के ऐड हो रहा है ना, तो यहां पर क्या होता है, एक नई डक्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। भाई common bile duct, common hepatic duct और सिस्टिक डक्ट मिले तो एक और डक्ट बनी, and this duct are also called as common bile duct, या इसको डक्टस, डक्टस कॉलन, कॉलिडोकस के नाम से जानते हैं, डक्टस कॉलिडोकस के नाम से जानते हैं। एक्चुअली क्या है कि चाय आई हुई है हमारी, इसलिए हम थोड़ा सा ध्यान देने लगे उधर। खैर आप लोग भी चाय पिए और चाय पीते पीते घर में बैठ करके अच्छे से पढ़ाई करते रहें। इसका रिक्वायरमेंट था, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था, सुबह से लेक्चर शूट कर रहा हूँ मेरा भाई। चलो आगे आते हैं। तो यहाँ पर देखिए कॉमन बाइल डक्ट और सिस्टिक डक्ट आपस में मिले, नीचे की तरफ आए, तो एक कॉमन बाइल डक्ट का क्या हुआ, कॉमन बाइल डक्ट का क्या हुआ, फॉर्मेशन हो गया, जिसको हम लोग डक्टस कॉलिडोकस के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये डक्टस कॉलिडोकस जो होता है नीचे की तरफ जा रहा होता है। अब कॉमन बाइल डक्ट नीचे की तरफ जा रही होती है, वहीं पर यहां पर कहीं दूर एक और भाई साहब बैठे हुए हैं जो इंतजार कर रहे हैं किसी का। इनके बाल हैं अच्छे से, इन्होंने देखा, अरे इनकी आंखें फट गई, अरे भाई साहब बाहर आ गई आंखें। इन्होंने देखा कि कॉमन बाइल डक्ट नीचे आ रही है और इनका नाम है पेनक्रियाज। पेनक्रियाज भी तेजी से आवाज लगाता है, अरे भाई साहब सुन लो। तो कॉमन बाइल डक्ट कहता है हाँ बताओ। कहता है यार जा तो आप स्टमक में ही रहे हो, सॉरी डिओडेनम में ही रहे हो, तो हमें भी लिए चलो। तो कहता है चलो ठीक आ जाओ भाई, हम मना थोड़ी ना कर रहे हैं। तो पेनक्रियाज के पास में एक अपना डक्ट होता है जिसको हम लोग पेनक्रियाटिक डक्ट कहते हैं या डक्ट ऑफ विरसंग इसको कहते हैं। पेनक्रियाटिक डक्ट या डक्ट ऑफ विरसंग होता है। ये डक्ट ऑफ विरसंग आया, ये कॉमन बाइल डक्ट के साथ ऐड हुआ और ऐड होकर के एक नई डक्ट का फॉर्मेशन कर देगा। अब जाहिर सी बात है एक नया डक्ट बन जाएगा और इस नई डक्ट को हम लोग नाम देते हैं हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। क्या कहते हैं? हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। और पेनक्रियाज से भी एक स्पेशल टाइप का जूस या, अ, कुछ सेक्रीशन होता है जिसको हम लोग पेनक्रियाटिक जूस कहते हैं। क्या कहते हैं? Pancreatic juice. अब देखिए पेनक्रियाज से निकला पेनक्रियाटिक जूस, वो जा रहा है कहाँ? डिओडेनम में। लीवर से निकला बाइल जूस, वो आ रहा है कहाँ? डिओडेनम में। स्मॉल इंटेस्टाइन में ही तो जाएगा भाई।
आगे बताऊंगा मैं डिटेल में आपको, ठीक है। तो ये आकर के यहां पर मिक्स हो जाएगा। अब आप देखिए यहां पर सब मिक्स हो गया, इसको pancreatic juice plus bile juice यहां पर आ गया। तो जहां पर पेनक्रियाटिक जूस और बाइल जूस दोनों एक साथ एक्यूमुलेट होते हैं उस डक्ट को कहते हैं हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। क्या कहते हैं बच्चा? हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। अब देखो खास बात क्या है कि यहां पर बाइल जूस को कंट्रोल करने के लिए कॉमन बाइल डक्ट में एक स्फिंक्टर पाया जाता है जिसको हम लोग स्फिंक्टर ऑफ बॉर्डन कहते हैं, याद रखिएगा। और वहीं पर आप देखेंगे कि नीचे की तरफ जो हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट है, ये हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट स्मॉल इंटेस्टाइन के first part duodenum, small intestine के डिओडिनम के, स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट ऑफ डिओडिनम में ओपन होने से पहले या खुलने से पहले एक स्वेलिंग लाइक स्ट्रक्चर या एक स्वेलिंग लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है, राइट, एक फूली हुई संरचना का निर्माण करती है। And this structure are also called as ampulla of Vater या hepatopancreatic ampulla, ampulla of Vater या हिपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला के नाम से इसको जाना जाता है, राइट। और ये हिपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला या हिपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला आगे की तरफ जाकर के डिओडिनम के मिडिल पार्ट में, कहां पर? डिओडिनम के मध्य भाग में ओपन हो जाती है। और ये यहां पर जो पाया जा रहा है एम्पुला ऑफ वेटर, यहां पर भी एक खास बात है क्या कि यहां पर एक स्फिंक्टर पाया जाता है। ये स्फिंक्टर क्या करता है, जो पेनक्रियाटिक जूस है और जो बाइल जूस है, इन दोनों को क्या करता है, कंट्रोल करता है। और इस स्फिंक्टर को हम लोग कहते हैं स्फिंक्टर ऑफ ऑडी। क्या कहते हैं? Sphincter of Oddi. तो ये बेटा आपका हो गया क्या, स्ट्रक्चर ऑफ लीवर। ये खास बात है बच्चों, ये बहुत डिटेल्ड फॉर्म है, अगर समझ नहीं आए तो वीडियो को एक बार पीछे की तरफ ले जाओ और दोबारा देखो, डायग्राम अपने आप बनाओ, अपने हाथ से ही बना लो भाई, राइट। ये भी खास बात है भाई, ये तो आपको करना पड़ेगा स्वयं, ठीक है। चलो इतना समझ में आया, ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए यहां पर अब हम लोग बात करेंगे कुछ खास पॉइंट की या बाइल जूस की बात करेंगे। जो यहाँ पर जूस बना जिसको हम लोग बाइल जूस कह रहे हैं, और जो पेनक्रियाटिक जूस है, इन दोनों जूस के बारे में भी डिस्कस करेंगे। देखो डिटेल्ड स्टडी पढ़ रहे हैं, डिटेल में ही पढ़ेंगे, डोंट वरी। हम लोग बाइल जूस की बात करें तो देखिए लिखा हुआ है लीवर सेल्स के द्वारा सेक्रीट किया जाता है। ये जो होता है किससे सेक्रीट किया जाता है, या लीवर सेल्स के द्वारा सेक्रीट किया जाता है। इसका पीएच बेसिक होता है, यानी क्षारीय होता है। कैसा होता है? क्षारीय बेस होता है। लगभग 7.4 टू 7.6 पीएच होता है इसका, राइट। इसमें बिलीरुबिन व बिलीवर्डिन पिगमेंट पाए जाते हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, इसको समझ लो। बाइल जूस में दो प्रकार के पिगमेंट पाए जाते हैं, एक को कहते हैं बिलीरुबिन, दूसरे को कहते हैं बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन येलो कलर का होता है, येलो कलर का होता है, और बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का होता है।
बिलीवर्डिन किस कलर का होता है? येलो कलर का। बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का। अब आप समझिए, किसी को पीलिया हो जाता है, पीलिया क्यों कहते हैं? क्योंकि बॉडी पीला होने लगता है। ये बिलीरुबिन क्या करता है? हमारे बॉडी के लिए ठीक नहीं होता है, इसलिए लीवर से जाता है कहाँ? कहाँ जा रहा है भाई? याद करो, डिओडिनम में। डिओडिनम में क्यों जाएगा? क्योंकि डिओडिनम लास्ट पोर्शन उसका खुलता है जाकर के लार्ज इंटेस्टाइन के कोलन रेक्टम भाग में, और रेक्टम में क्या होता है? स्टूल होता है। स्टूल हमारे बॉडी के बाहर निकल जाता है और वो किस कलर का होता है? येलो कलर का होता है। तो स्टूल का कलर किस पिगमेंट के कारण होता है? उसका नाम है बिलिवर्डिन, बिलिरुबिन, सॉरी, क्या नाम है? बिलिरुबिन। तो ये भी आपका एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन गया, ठीक है। और ये बनता कैसे? तो आपको पता है कि हमारा जो आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल्स, इसका जो जीवन काल होता है वो 120 डेज होता है और ये टूट जाती है। इसके टूटने से कुछ पिगमेंट्स यहाँ पर बनते हैं और लीवर में इसको स्टोर करके भेज दिया जाता है हमारे बॉडी के अंदर। अगर बॉडी गड़बड़ करता है, कोई भी फंक्शन गड़बड़ करता है बॉडी का, तो क्या होता है? जॉन्डिस हो जाती है, और जॉन्डिस भी खतरनाक होती है। तो बिलीरुबिन कैसा होता है? येलो कलर का होता है, बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का होता है। आगे देखिए, इसीलिए बाइल जूस का कलर ग्रीन येलो होता है। अगर आप इसके जूस को देखेंगे, इसके कलर को देखेंगे तो ये ग्रीन येलो होता है। बाइल जूस में बाइल साल्ट भी पाए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बाइल साल्ट्स भी पाए जाते हैं। पहला सोडियम ग्लाइकोकोलेट, दूसरा सोडियम टारोकोलेट। तो सोडियम ग्लाइकोकोलेट और सोडियम टारोकोलेट नाम के दो साल्ट पाए जाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट, बाइल साल्ट्स फैट का इमल्सिफिकेशन करते हैं। इमल्सिफिकेशन का मतलब समझते हो? इमल्सिफिकेशन कहने का मीनिंग क्या होता है? अर्थात लिख लो, अर्थात फैट के लार्ज ड्रॉप्स को small drops that means micelles में बदल देते हैं। यानी कि जो लार्ज ड्रॉप होता है फैट का, मान लो ये फैट का लार्ज ड्रॉप है, यहां पर बाइल साल्ट्स काम करेगा। क्या करेगा? बाइल साल्ट्स, और इसको छोटे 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 पोर्शन में तोड़ देगा और इसके चारों तरफ इस तरीके से स्ट्रक्चर बना देगा। इसको हम लोग बोलेंगे मिसल्स, ठीक है। ये स्मॉल ड्रॉप्स होते हैं, स्मॉल ड्रॉप्स ऑफ, ऑफ क्या? फैट, सिंपल है। अगला point, bile juice lipase enzyme को भी एक्टिव करता है। तो हमारे इंटेस्टाइन में एक एंजाइम पाया जाता है जिसका नाम है लाइपेज। ये लाइपेज इनएक्टिव फॉर्म में होता है और उसको कौन एक्टिव करता है? बाइल जूस एक्टिव करता है।
बाइल जूस में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। वैसे तो बाइल जूस में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, ये एंजाइम को एक्टिव कर रहा है, ना कि इसमें एंजाइम पाया जाता है। तो बाइल जूस में किसी भी प्रकार का एंजाइम नहीं पाया जाता है। अगला पॉइंट, बाइल जूस फूड को बेसिक बनाता है, यानी कि जो बाइल जूस होता है ये मेनली फूड का क्या करता है, फूड को बेसिक नेचर बनाता है, फूड का बेसिक नेचर बनाता है। ठीक है, अब इसके बाद में हम लोग बात करेंगे function of liver, right. Function of liver, liver का फंक्शन क्या होता है हमारे बॉडी के अंदर। तो पहला पॉइंट देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, बाइल जूस का फॉर्मेशन लीवर में पाई जाने वाली हिपेटिक सेल्स से होता है। दैट मींस बाइल जूस का फॉर्मेशन करना, पहला फंक्शन हो गया क्या, बाइल जूस का फॉर्मेशन करना। दूसरा, यूरिया का फॉर्मेशन ऑर्निथीन साइकिल द्वारा लीवर में होता है, यानी कि जो यूरिया का फॉर्मेशन हो रहा है वो लीवर के अंदर होता है। यूरिया का फॉर्मेशन लीवर के अंदर होता है। एक्चुअल में होता क्या है कि अमीनो एसिड जो होते हैं इसमें अमोनिया पाया जाता है, और अमोनिया हमारे बॉडी के लिए हाईली टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, जिसको चेंज किया जाता है यूरिया में। और यूरिया में चेंज करने के लिए एक साइकिल चलता है लीवर के अंदर, जिसको हम लोग ऑर्निथीन साइकिल कहते हैं। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, जब इसका टर्न आएगा यूनिट सेकंड थर्ड में इसका टर्न है, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में ऑर्निथीन साइकिल के बारे में, ठीक है। तो अमीनो एसिड में पाया जाता है अमोनिया, अमोनिया अमीनो एसिड के टूटने से बनता है अमोनिया, और अमोनिया बहुत हाईली टॉक्सिक होता है और इसको यूरिया में कम टॉक्सिक सब्सटेंस में चेंज किया जाता है, जिसका नाम है यूरिया। इसको हमारे बॉडी के किडनी में फिल्टर करके टॉयलेट के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है। एक्चुअल में होता क्या है कि पहले डीएमिनेशन होता है, बाद में यूरिया बनता है। दैट मीन्स अमीनो एसिड से अमोनिया बना तो क्या हुआ, डीएमिनेशन, राइट। और अमोनिया से अमोनिया से यूरिया बना तो ये कहलाएगा यूरिया साइकिल या ऑर्निथिन साइकिल। थर्ड पॉइंट देखिए लिखा हुआ है डिटॉक्सिफिकेशन। इसका मेन फंक्शन होता है डिटॉक्सिफिकेशन भी कराना। What is the meaning of detoxification? तो लीवर के द्वारा कई सारे टॉक्सिक यानी जहरीले सब्सटेंस को भी रिमूव किया जाता है, तो डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है हमारा लीवर। मान लो कि हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारा टॉक्सिक सब्सटेंस बन गया और उसका डिटॉक्सिफिकेशन नहीं होगा तो दिक्कत हो जाएगा, हमारे बॉडी में टॉक्सिक सब्सटेंस बढ़ेगा तो फिर क्या होगा, हमारी डेथ भी हो सकती है। तो लीवर इन पे भी ध्यान देता है। नेक्स्ट पॉइंट, लीवर द्वारा यॉक बहुत इंपॉर्टेंट है, पीतक सिंथेसिस किया जाता है। अभी तक अगर आपको नहीं पता था तो अभी जान लो जो यॉक होता है ना, जिसको पीतक कहते हैं, अंडे की जर्दी जिसे कहा जाता है, अंडे में एक यॉक होता है। अगर आप अंडे को काटें, मुर्गी के अंडे को खाएं, खाते भी हैं, काटे भी इसे, तो उसमें यॉक होता है पीला पीला। उस यॉक का फॉर्मेशन कौन कराता है? लीवर कराता है। हम लोग कराते हैं, अरे नहीं सर, हेन के अंदर मुर्गी में अंडा बनना है तो मुर्गी कराती होगी ना, मुर्गी का लीवर कराता होगा। हम लोगों में तो यॉक होता ही नहीं है, मीन्स बहुत कम मात्रा में होता है। फीमेल्स में जो एग बनता है वो बहुत कम मात्रा में यॉक होता है उसमें, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा, लीवर का फंक्शन भी इंपॉर्टेंट है, आता है।
अगला पॉइंट है फिफ्थ पॉइंट, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय आरबीसी का फॉर्मेशन लीवर में ही होता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जब बेबी अपने मॉम के वूम में होता है तो उसमें क्या होता है, वो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हो रहा होता है, दैट मीन्स वो डेवलपमेंट कर रहा होता है। तो जब उसके अंदर ब्लड बनेगा तो ब्लड में आरबीसी होगा, उस आरबीसी का निर्माण भी कौन कराता है, हमारा लीवर भैया कराता है, लीवर में ही होता है। इस प्रक्रिया को एरिथ्रोपोइसिस कहते हैं। एरिथ्रोपोइसिस लीवर के अंदर आरबीसी का बनना एरिथ्रोपोइसिस कहलाता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लाल, एरिथ्रोपोइसिस कहलाता है मेरा भाई, याद रखना इस बात को। नेक्स्ट, लीवर द्वारा विटामिन के ए डी ई, अगर आप इसको पढ़े के डी, याद हो गया, vitamin K, vitamin A, vitamin D, vitamin E, इन सभी का क्या किया जाता है, स्टोरेज किया जाता है। तो लीवर के अंदर स्टोर्ड रहते हैं विटामिन, कुछ विटामिन भी स्टोर्ड रहती है, कौन कौन सी रहती है, तो कैदी रहती हैं, vitamin A D E K, A D E K, इसको हम लोग के ए डी ई लिखेंगे, के डी भी हो सकता है, के डी कहो या के डी सर आपको जो बॉटनी पढ़ाते हैं उनकी बात कर लो, K D, K D, K A D E है ना, vitamin K, vitamin A, vitamin D, vitamin E, या कैदी जो जेल में बंद रहते हैं, फरार हो जाते हैं बाद में, उनकी बात हो रही है। तो ये एक्चुअल में विटामिन है, उनकी बात नहीं हो रही। नेक्स्ट पॉइंट, लीवर में फैट का सिंथेसिस भी होता है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, फैट का सिंथेसिस होता है। और एक खास बात यहां पर देखिए इंपॉर्टेंट लिख दी गई, लीवर में किसका सिंथेसिस हो रहा है, फैट का सिंथेसिस हो रहा है। शराबी व्यक्तियों के लीवर में, यानी कि जो बहुत ज्यादा ड्रिंक करते हैं उनके अंदर, या जो ड्रिंक करते हैं उनके अंदर फैट का ज्यादा स्टोरेज होता है, इसीलिए उन्हें फैटी लीवर प्रॉब्लम होता है। ठीक है, तो जो शराबी व्यक्ति होते हैं, जो शराब पी के ये कहते हैं कि मैं बहुत धन्य हूं, मैं बहुत अच्छा हूं, या मैंने बहुत पुण्य किए हैं, या मैंने कोई तीर गाड़ दिया है, तो आप याद रखिए भाई साहब, इसमें लिखा हुआ है कि ये फैटी एसिड प्रॉब्लम्स होता है उनके अंदर, शराबियों के अंदर बहुत ज़्यादा फैट का एक्यूमुलेशन होता है, राइट। तो मुझे लगता है कि आप शराबी नहीं हैं, ठीक है। अभी आप गाना गाएंगे, मुझे दुनिया वालों शराबी ना समझो, मैं पीता नहीं, मुझको पिलाई गई है। पिलाई तो तुम्हारी वाली नहीं थी, तुम पी काहे रो गधे हो का। चलो नेक्स्ट पॉइंट, आजकल तो लड़कियां भी पीती हैं यार। लीवर में प्रेजेंट कुफर सेल्स, लीवर के अंदर स्पेशली आपको पता है हेपेटिक लोब्यूल के अंदर जो साइनसेस पाए जा रहे थे उसमें एक स्पेशल टाइप के कुफर सेल्स भी पाई जा रही हैं। ये डेड आरबीसी, डब्ल्यूबीसी आदि का भक्षण करती है। तो आपको पता है आरबीसी का जो जीवन काल होता है, लाइफ स्पैन होता है, 120 डेज होता है। डब्ल्यूबीसी जो खराब हो चुकी होती है उसका भी कुछ आ, ऐसा ही पीरियड होता है। तो क्या होता है, इनका जब ये काम नहीं करते हैं तो इनको क्या किया जाता है, कुफर सेल्स के द्वारा डाइजेस्ट कर लिया जाता है, ठीक है। और जब इनको डाइजेस्ट किया जाता है तो दो टाइप टाइप के आपके पिगमेंट बन जाते हैं, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, लीवर द्वारा हिपेरिन का सेक्रीशन होता है। हिपेरिन ये बहुत इंपॉर्टेंट सबस्टांस है भैया, सब्सटेंस है। लीवर द्वारा हिपेरिन का सेक्रीशन होता है जो एक एंटीकोएगुलेंट, जो एक एंटीकोएगुलेंट होता है, वह यह ब्लड को बॉडी में जमने नहीं देता। आप देखते हैं ब्लड जैसे बॉडी के बाहर निकलता है वो जम जाता है। क्या बॉडी के अंदर हम लोग ऑक्सीजन नहीं भेज रहे? बॉडी के अंदर हवा नहीं जा रही क्या? जा रही है। तो जो बॉडी के अंदर ऑक्सीजन, अब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही ब्लड जम जाता है बॉडी के बाहर। तो हम तो ऑक्सीजन ले रहे हैं, है ना, हम तो ऑक्सीजन ले ही रहे हैं। जब हम ऑक्सीजन ले रहे हैं मेरा लाल, तो क्या बॉडी के अंदर ब्लड नहीं जमेगा? तो नहीं जमेगा। उसके लिए क्या है कि हमारे लीवर के अंदर एक स्पेशल टाइप का हिपेरिन बनता है, हिपेरिन का सेक्रीशन होता है। और ये हिपेरिन क्या करता है, एंटीकोएगुलेंट होता है। ये एंटीकोएगुलेंट इसलिए होता है क्योंकि ये ब्लड को जमने नहीं देता बॉडी के अंदर। अगला पॉइंट देख लो, यकृत में विटामिन ए का सिंथेसिस होता है। तो विटामिन ए भी बनाया जाता है यकृत में। आपको पता है, आप लोग गाजर खाए हैं, कैरेट, इसमें होता है बीटा कैरोटीन, और बीटा कैरोटीन को चेंज कर दिया जाता है विटामिन ए में। और ये कौन करता है? ये लीवर भैया करते हैं हमारे। तो हमारे लीवर भैया का बहुत काम है हमारे बॉडी के अंदर। अगला पॉइंट देख लो, लीवर द्वारा प्लाज्मा प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। समझिए, लीवर द्वारा किसका फॉर्मेशन हो रहा है? प्लाज्मा प्रोटीन का फॉर्मेशन। फॉर एग्जाम्पल यहां पर फिब्रिनोजेन, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन, यह सब ब्लड क्लॉटिंग में मदद करते हैं। तो लीवर एंटीकोगुलेंट का भी फॉर्मेशन कर रहा है जिसका नाम हिपेरिन है। और यानी ब्लड बॉडी के अंदर है तो हिपेरिन क्या करेगा, जमने नहीं देगा। लेकिन धोखे में भी ब्लड बॉडी के बाहर आना शुरू हुआ तो लीवर के अंदर प्लाज्मा प्रोटीन भी बनना है जिसका नाम है फिब्रिनोजेन, प्रोथ्रोम्बिन। ये सारी प्रोटीन्स क्या करती हैं, ब्लड के कांटेक्ट में आने के बाद में तुरंत ही उसको क्या करती हैं, ब्लड को कोगुलेट करना शुरू कर देती हैं, क्लॉटिंग करना शुरू कर देती हैं ब्लड में। ये बात भी आप याद रखिएगा बच्चों, ये लीवर की बात है। आगे देखिए भाई, लीवर साहब क्या कहते हैं, और भी इसके पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, लीवर में ग्लाइकोजेनोलाइसिस होता है। समझिए, ग्लाइकोजेनोलाइसिस अर्थात ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना, ये क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनोलाइसिस कहलाता है। आपको पता है कि हम लोग बहुत सारा क्या खाए हैं, भोजन खाए हैं, क्या खाए हैं, भोजन खाए हैं। और जब हम बहुत ज्यादा भोजन खाते हैं तो बहुत सारा ग्लूकोज पार्टिकल जाता है, और जो ग्लूकोज पार्टिकल होता है जितना रिक्वायर्ड होता है हमारे बॉडी के लिए उतना तो वो यूज कर लिया जाता है, बाकी का जो बचता है उसको ग्लाइकोजन के रूप में क्या किया जाता है, लीवर में स्टोर कर लिया जाता है। अब सपोज दैट आपने कई दिनों से खाना नहीं खाया किसी कारणवश, कारण हो सकता है या तो आप फास्ट रखें, कारण हो सकता है या तो आप कहीं फंस जाएं, तब हमारे लीवर के अंदर इतना ग्लाइकोजन भरा रहता है कि जिसको तोड़ तोड़ के क्या किया जाता है, ग्लूकोज बना दिया जाता है, और उस ग्लूकोज को हमारे बॉडी के अंदर एक दो दिन काम चल जाता है, ग्लूकोज को हमारे बॉडी के अंदर स्टोर कर लिया जाता है, मतलब ट्रांसफर कर दिया जाता है और हमारा बॉडी एनर्जी बना देता है हमारी बॉडी की ऑल एक्टिविटीज के लिए। तो लीवर में ग्लाइकोजेनोलाइसिस होता है, दैट मींस ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना, ग्लाइकोजन टूट जाते हैं ग्लूकोज में। वहीं पर लीवर के अंदर यही नहीं, इसका रिवर्सिबल रिएक्शन भी होता है, लीवर में ग्लाइकोजेनेसिस भी होता है, अर्थात हम कह सकते हैं ग्लूकोज पार्टिकल को ग्लाइकोजन में बदलना। जैसा मैंने भी बताया, आपने बहुत सारा भोजन खा लिया और अब ग्लूकोज बहुत ढेर सारा बन गया, अब उस ग्लूकोज को तो फेंका नहीं जाएगा, निकाला नहीं जाएगा, ग्लूकोज बाहर निकलने लगेगा तो आपको क्या हो जाएगा, डायबिटीज हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। तो हमारा लीवर क्या करता है, उस ग्लूकोज पार्टिकल को ग्लाइकोजन के रूप में कन्वर्ट करके लीवर में स्टोर कर देता है, जो कि लीवर में स्टोर हो जाता है। अगला पॉइंट, लीवर में और भी बहुत, ये लीवर ऐसा ही नहीं है, लीवर बहुत हार्ड वर्कर है। इसने ग्लाइकोजन को ग्लूकोज, ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनाया, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन भी बनाया, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनसे ग्लूकोज बन भी नहीं सकता और ये वहां से ग्लूकोज बना देते हैं। दैट मीन्स लीवर में ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूको मतलब ग्लूकोज याद रखिएगा, नियो मतलब नया, न्यू, और जेनेसिस का मतलब होता है सिंथेसिस। दैट मीन्स यहां पर नए ग्लूकोज का भी फॉर्मेशन हो जाता है। तो लीवर में ग्लूकोनियोजेनेसिस भी होता है। इस प्रक्रिया में non glucose particle that means amino acid हो गया, फैटी एसिड हो गया, के द्वारा ग्लूकोज का फॉर्मेशन कराया जाता है। Non non glucose particle that means amino acid, fatty acid, इनके द्वारा क्या किया जाता है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन कराया जाता है। अगला पॉइंट लिख लीजिए, लीवर में बाइल पिगमेंट्स व बाइल साल्ट का भी सिंथेसिस होता है। तो लीवर के अंदर बाइल पिगमेंट और बाइल साल्ट का भी क्या होता है बेटा, सिंथेसाइज किया जाता है। अब कुछ खास बात है कि लीवर से कौन-कौन से, कौन-कौन से हार्मोन्स का सेक्रीशन, ओ सॉरी, कौन-कौन से एंजाइम का सेक्रीशन होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कोड लिखा हुआ है। ये कोड आपको बहुत बहुत मदद करेगा एंजाइम याद करने के लिए। एक तो लिखा हुआ है पुश मतलब धक्का देना, डॉग मतलब डॉगी कुत्ता, बाई बाइक, यानी कि push dog by bike, dog के द्वारा बाइक में धक्का दिया जा रहा है, हम समझ लेते हैं। तो यहां पर जो कैपिटल लेटर है उनका तो मतलब है पी यू एस, एच का कोई मतलब नहीं। तो पी का मतलब क्या होता है, मतलब सॉरी मैं गलत बोल गया, हार्मोन का सेक्रेशन नहीं होता, सॉरी एंजाइम का सेक्रेशन नहीं होता। एक्चुअली होता क्या है कि यहाँ पर जो फंक्शन है, जो भी हमने यहाँ पर पढ़े, उन फंक्शन को कैसे याद करें, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये बना के रखा हुआ है, एक चार्ट मैंने बनाया हुआ है, उसको आपको समझ में आएगा। मैं पेनक्रियाज में चला गया तो पेनक्रियाज में, पेनक्रियाज से हार्मोन, सॉरी हार्मोन भी सेक्रेट होता है, एज वेल एज वहाँ पर एंजाइम भी सेक्रेट होते हैं जो कि फूड का डाइजेशन कराते हैं। बाइल जूस में किसी भी प्रकार का एंजाइम नहीं पाया जाता, मैंने पहले ही बताया, सॉरी मिस्टेक हुआ है, इसको ध्यान में रख के आप समझिएगा किसमें नहीं होता है, पेनक्रियाज में होता है, क्योंकि पेनक्रियाज भी दिमाग में चल रही है, क्योंकि वो भी एक बड़ी बेहतरीन ग्लैंड है और उसको जब मैं पढ़ाऊंगा तो उसको भी पढ़ाने का एक्साइटमेंट है, इसीलिए वो दिमाग में आ गया। तो ये जो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है ये एक्चुअल फंक्शन है। एक्चुअल में क्या है कि ये फंक्शन ही है। मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा शॉर्टकट में और याद कैसे करें, क्योंकि लीवर के फंक्शन तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये लीवर के फंक्शंस कैसे आप याद करें उसके लिए यहाँ पर मैंने कुछ यहाँ पर कोड बनाया, वो आप याद कर लें। तो push dog by bike, push मतलब पी फॉर हो गया प्रोटीन सिंथेसिस, राइट। आपको पता है ब्लड में ऑल प्रोटीन्स लीवर द्वारा सिंथेसाइज किए जाते हैं, यानी कि ब्लड के अंदर जितने भी प्रोटीन सिंथेसाइज होंगे या जितने भी भेजे जाएंगे वो लीवर के द्वारा होते हैं, केवल गामा ग्लोबुलिन को छोड़कर। इस बात को याद रखिएगा, ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गया। तो लीवर के अंदर या ब्लड में ऑल प्रोटीन्स लीवर के द्वारा सिंथेसाइज किए जाते हैं, यानी लीवर के ही द्वारा ब्लड के अंदर जितने भी प्रोटीन भेजे जा रहे हैं वो लीवर के द्वारा ही भेजे जाते हैं बना करके, ठीक है। तो प्रोटीन सिंथेसिस कराना इसका मेन फंक्शन हो गया, लेकिन एक्सेप्शनल तौर पर क्या है कि गामा ग्लोबुलिन को छोड़कर, ये बात आप याद रखिएगा। You for होगा यूरिया सिंथेसिस, अमीनो एसिड से अमोनिया बनता है और अमोनिया यूरिया बनाता है, अमोनिया चेंज होता है यूरिया में, तो यूरिया सिंथेसिस भी होता है, U for urea synthesis. S for होता है सिंथेसिस और स्टोरेज। क्या क्या बनेगा? बीटा कैरोटीन सिंथेसाइज करेगा विटामिन ए, कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस होता है, क्लॉटिंग फैक्टर सिंथेसिस होते हैं, है ना, क्लॉटिंग फैक्टर, फिब्रिनोजेन, प्रोथ्रोम्बिन, ये क्या है, क्लॉटिंग फैक्टर है आपके, राइट। स्टोरेज क्या क्या होता है? आयरन होता है, जिंक होता है, कॉपर होता है, और कुछ विटामिन भी स्टोर किए जाते हैं लाइक ए डी ई के या के डी सर, के डी, ठीक है। और ये जो विटामिन ए डी ई के होता है, ये विटामिन जो होती है टोटल कैसी होती है, फैट सॉल्युबल विटामिन कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? फैट सॉल्युबल विटामिन कहलाती है। बच्चों मैंने आपको बताया, अगेन मैं रिपीट कर दे रहा हूँ कि यहाँ पर ये फंक्शन ही है, इनसे किसी भी प्रकार का एंजाइम या हार्मोन सेक्रेट नहीं होता, राइट। ये मैंने फंक्शन को डिटेल में यहाँ पर समझाया। पुश डॉग, डॉग में डी आता है तो डी का मतलब क्या हुआ, ठीक है, डी का मतलब हुआ डी एमिनेशन और डिटॉक्सिफिकेशन, दो मतलब है, एक हो गया डी एमिनेशन, दूसरा डिटॉक्सिफिकेशन। डी एमिनेशन कहने का मतलब removal of amino group, that means liver and kidney. Liver और किडनी के द्वारा जो अमीनो ग्रुप्स होता है इसको रिमूव किया जाता है।
डिटॉक्सिफिकेशन कहने का मतलब क्या हुआ? टॉक्सिक सब्सटेंस को नॉन टॉक्सिक सब्सटेंस में बदलना। यहाँ पर एक एंजाइम काम करता है, इस बात को याद रखिएगा। टॉक्सिक सब्सटेंस से नॉन टॉक्सिक सब्सटेंस जो बनता है, इसमें एक एंजाइम काम करता है जिसका नाम है साइटोक्रोम पी चार सौ पचास, P four fifty, cyto P four fifty, ठीक है। और ओ से हो जाएगा ऑर्निथीन या यूरिया साइकिल, ठीक है, ऑर्निथीन या यूरिया साइकिल, इस बात को भी याद रखिएगा। इसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पर जी की बात करें, ठीक है, जी की बात करें तो जी का मतलब हो गया ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म। ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म में तीन फॉर्म है, आपको पता है। ग्लूकोज यहाँ पर बनता भी है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में भी चेंज किया जाता है, और ऐसे कुछ सब्सटेंस होते हैं जो ग्लाइकोजन, जो ग्लूकोज नॉन ग्लूकोज पार्टिकल होते हैं बट उनसे ग्लूकोज बना दिया जाता है। पहला फॉर्म मैंने यहाँ पर बताया ग्लाइको ग्लाइकोजेनोलाइसिस। ग्लाइकोजेनोलाइसिस में क्या होगा, ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बना दिया जाता है। ग्लूकोजिन, ग्लूको ग्लूकोजेनेसिस या ग्लाइकोजेनेसिस क्या होता है, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनता है। और ग्लाइकोनियोजेनेसिस क्या होता है, नॉन ग्लूकोज सब्सटेंस यानी अमीनो एसिड फैटी एसिड से ग्लूकोज का सिंथेसिस किया जाता है, ठीक है। Push dog by bikes, by से कुछ नहीं और bike, B for bike, bike से बी का मतलब क्या हुआ, बाइल सिंथेसिस। बी फॉर हो गया बाइल सिंथेसिस। बाइल सिंथेसिस में बाइल पिगमेंट्स और बाइल साल्ट्स आपके आते हैं। बाइल पिगमेंट आपका बिलिरुबिन बिलीवर्डिन होगा जो आरबीसी के ब्रेकडाउन से बनता है। और बाइल साल्ट्स की अगर बात करें तो बाइल साल्ट्स में आप, आपका क्या होगा, ग्लाइकोकोलेट, ग्लाइकोकोलेट और टारोकोलेट। तो दो प्रकार के साल्ट्स, बाइल साल्ट्स बनते हैं और दो प्रकार के बाइल पिगमेंट्स बनते हैं। ये भी आप याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इस तरीके से बेटा ये हमारा लीवर कंप्लीट हो गया, ठीक है। ये हमारा लीवर क्या हुआ बच्चा, कंप्लीट हो गया। तो लीवर का स्ट्रक्चर हम लोगों ने देखा, लीवर की सेल जो होती है हेपेटिक लोब्यूल उसके बारे में भी हम लोगों ने समझा, थोड़ा सा एनाटॉमी देखी, लीवर की कुछ खास बातें वो भी समझी, फंक्शन ऑफ लीवर इंपॉर्टेंट है वो भी हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। अभी हम लोग ग्लैंड्स कवर कर रहे हैं, आ, हमारी एक और ग्लैंड्स बची है इसके बाद जिसका नाम है पेनक्रियास। पेनक्रियास ग्लैंड के बाद जैसे हमारी पेनक्रियास ग्लैंड खत्म होगी फिर हम लोग फिजियोलॉजी ऑफ डाइजेशन के ऊपर डिस्कस करेंगे कि स्मॉल इंटेस्टाइन में, डिओडिनम में, जेजुनम में और इलियम में किस तरीके से फूड का डाइजेशन होता है और किस तरीके से फूड का एब्जॉर्प्शन होता है। इसके साथ साथ स्टमक में किस तरीके से फूड टूटता है और माउथ में किस तरीके से फूड टूटता है या डाइजेस्ट होता है, ये सब हम लोग डिटेल में आगे देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के बाद, ठीक है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।